चाणक्य समसामयिकी विशेष में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का विषय है भारत का twitter koo. इस विषय पर आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि यह चर्चा में क्यों है, भारत सरकार और twitter को लेकर क्या विवाद है, koo app आखिर में क्या क्या फीचर्स अपने पास रखती है और इसके साथ ही हम देखेंगे इससे जुड़े हुए विवाद कि उनमें कितनी सच्चाइयां हैं और भारत को koo की ज़रूरत कितनी है। इन सभी चीज़ों पर आज हम चर्चा करेंगे और कोशिश करेंगे कि हर सवाल के जवाब हम इसमें तथ्यों के साथ खोज लें। तो चलिए हम ये चर्चा शुरू करते हैं। koo twitter की तरह माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है जो इन दिनों काफ़ी चर्चा में बनी हुई है। चर्चा का मुख्य कारण भारत सरकार और twitter के बीच में जो विवाद हुआ है वो है। तो चलिए अब हम देखते हैं भारत सरकार और twitter के बीच में क्या विवाद है। भारत सरकार और twitter के बीच में विवाद तब शुरू हुआ जब भारत सरकार ने twitter से अपील की कि वो twitter से ग्यारह सौ अठहत्तर अकाउंट ब्लॉक कर दे। भारत सरकार के अनुसार ये अकाउंट ऐसे लोगों के हैं जिन पर सरकार को शक था। भारत सरकार को शक था कि ये लोग या तो पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं और या फिर खालिस्तानी मूवमेंट से जुड़े हुए हैं और भारत में होने वाले किसान आंदोलन में इनसे लॉ एंड ऑर्डर को खतरा हो सकता है। लेकिन twitter ने ऐसा नहीं किया और ऐसा करने से मना कर दिया। यहीं से ये विवाद शुरू होता है। इसके उलट twitter ने इस पर एक ब्लॉग लिख दिया और twitter ने ये कहा कि भारत सरकार ने जिस आधार पर इन सब अकाउंट्स को बंद करने के लिए कहा है वो सभी चीज़ें गैरकानूनी हैं और सरकार ने इस पर अपनी आपत्ति जताई। यहीं से ये विवाद बढ़ गया और सरकार ने इस पर आपत्ति जताते हुए कहा कि जब भारत सरकार और twitter के बीच में बातचीत चल रही थी तो ऐसे में ब्लॉग लिखने की क्या आवश्यकता थी। इस पूरे विवाद से koo app को क्या लाभ हुए? इस पूरे विवाद से koo को काफ़ी ज़्यादा फायदे हुए। जब सरकार और twitter के बीच में तनातनी बढ़ी तो koo के डाउनलोड्स बढ़ने लगे। पहले के कंपैरिजन में koo के बीस गुना डाउनलोड्स बढ़ गए और उनकी वेबसाइट पर पचास गुना ट्रैफिक भी बढ़ गया। koo को देसी twitter कहा जाने लगा क्योंकि ये twitter की ही तरह माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है। जब twitter और सरकार के बीच में तनातनी बढ़ी तो इसके बाद केंद्र सरकार के बहुत सारे मंत्रियों ने, केंद्र सरकार के बहुत सारे विभागों ने, सरकारी विभागों ने और यहाँ तक कि नीति आयोग ने भी koo पर अपना अकाउंट बना लिया और इसे देसी ऐप और देसी twitter की तरह एक ऐप के रूप में देखा जाने लगा।
अब हम बढ़ते हैं अपनी अगली स्लाइड की ओर, जिसके बारे में हम koo के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। यह मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ कि ये twitter की तरह ही माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट है और इस ऐप को पिछले साल मार्च में लॉन्च किया गया था, यानी कि दो हज़ार बीस मार्च में ये लॉन्च हुई है। बेंगलोर की Bombay net technology private limited ने इसको बनाया है। अब हम ये जानेंगे कि इस ऐप को किसने डिज़ाइन किया है और इस ऐप में फीचर्स कौन-कौन से हैं। इस ऐप को भारत के ही अप्रमेय राधाकृष्णन और मयंक ने डिज़ाइन किया है और इस प्लेटफॉर्म पर आप चार सौ कैरेक्टर में कोई भी बात लिख सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म पर एक मिनट का ऑडियो या वीडियो भी आप अपना शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा भाषा को लेकर भी इसमें खास बातें हैं, जैसे कि twitter में सिर्फ अंग्रेजी भाषा में ही आप संवाद कर सकते हैं, लेकिन उसके विपरीत इसके अंदर हिंदी, अंग्रेजी समेत कन्नड़, तमिल, तेलुगु और मराठी भाषा मौजूद है और आने वाले समय में इन भाषाओं को और बढ़ा दिया जाएगा, जिसमें संस्कृत समेत बारह भाषाओं के अंदर आप इसके अंदर संवाद कर सकते हैं। अब हम ये जानेंगे कि koo app की आवश्यकता क्यों पड़ी। जैसा कि हम सभी को मालूम है कि भारत की आबादी एक सौ तीस करोड़ के आसपास है और twitter को यूज़ करने वाले लोगों की संख्या दो ढाई करोड़ के आसपास है। उसके अलावा twitter के जितने भी यूज़र्स हैं ज़्यादा अंग्रेज़ी में ही हैं और भारत के अंदर मैक्सिमम जो जनसंख्या है वो हिंदी भाषी है। तो हम ये कह सकते हैं कि नब्बे प्रतिशत आबादी अंग्रेज़ी में बात यहाँ पर नहीं करती है। तो इसलिए किसी ऐसे माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट की आवश्यकता थी जिससे कि अपनी भाषा में संवाद कहा जा सके या बोला जा सके या सुना जा सके, लिखा जा सके, तो इसलिए इसकी आवश्यकता थी। इसके अलावा koo में कई ऐसे फीचर्स हैं जो, जो twitter में नहीं हैं, जैसे कि सबसे बड़ा जो इस पे हम बात अगर करें तो लैंग्वेज सिलेक्शन का फीचर्स। koo के अंदर आपको कई सारी लैंग्वेज मिलती हैं और जिस लैंग्वेज को आप सेलेक्ट करते हैं उसी लैंग्वेज में आपको सब कुछ दिखाई देता है। इसके अलावा koo के अंदर एक और फीचर ऐसा है जो twitter में नहीं है, जैसे कि पीपल फीड। पीपल फीड का मतलब ये है कि आपको इसमें सारे यूज़र दिखेंगे और आप उनको फॉलो कर सकते हैं। इसके कंपैरिजन में twitter के अंदर लोगों को सर्च करना पड़ता है, twitter के अंदर ये फीचर्स भी नहीं हैं। koo को लेकर तीन विवाद भी जुड़े हुए हैं और इन तीन विवादों में सबसे प्रमुख है डेटा लीक का विवाद, उसके बाद आता है चीन से कनेक्शन का विवाद और तीसरा जो विवाद है इस पर आरोप है कि ये राइट विंग से संबंध रखता है। तो क्या ये सारे विवाद सही हैं, अब हम जानेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं डेटा लीक का विवाद। फ्रांस का हैकर है जिनका नाम है एलियट एंडरसन, उन्होंने ट्वीट करके ये जानकारी दी है कि koo पर जो डेटा है वो लीक हो रहा है।
और इसके डेटा के अंदर ईमेल आईडी से लेकर date of birth, marital status, gender जैसी चीज़ें हैक की जा सकती हैं। इस पर koo का कहना है कि क्योंकि इसमें डेटा पहले से ही पब्लिक है तो उसमें लीक होने और नहीं होने का कोई सह संबंध हो ही नहीं सकता। लेकिन इसमें एक लूप होल भी देखा जा रहा है। लूप होल ये देखा जा रहा है कि मान लीजिए किसी ए नाम के व्यक्ति की I D one two three four है और बी नाम के व्यक्ति की आईडी जो है one two three four five है। अगर ये ए नाम का व्यक्ति अपनी आईडी का जो है चेंज करके फाइव इसमें ऐड कर लेता है तो वो बी की चीज़ें भी देख सकता है। लेकिन इस पर भी koo ने अपनी सफाई दी है और उनका कहना है कि वो देख तो सकता है लेकिन वो सिर्फ वही चीज़ें देख सकता है जो पब्लिक है। इसके अंदर किसी इंसान की डेट ऑफ बर्थ और उसका जेंडर क्या है और उसका नाम क्या है, ये तीनों ही चीज़ें नहीं दिखाई दे सकती हैं। तो ये विवाद यहीं पर ख़त्म हो जाता है और कुछ हद तक ये भी लगता है कि ये किसी दूसरे प्लेटफॉर्म की छवि धूमिल करने की वजह हो सकती है या एक कारण ढूंढने का जैसा ये केस हो सकता है। इससे जो दूसरा विवाद जुड़ा है वो है चीन से कनेक्शन। जब twitter पर at the rate Koo app trend करने लगा तो उसके बाद कुछ लोगों ने आरोप लगाने शुरू कर दिए कि ये ऐप चीन से जुड़ी हुई है। उनका कहना था कि इसमें चीन का पैसा लगा है। कुछ मायने में ये बात सही भी है। कुछ साल पहले यानी कि ढाई साल पहले शून वेई कैपिटल ने इसमें कुछ स्टॉक खरीदे थे जो कि बहुत ही माइनर क्वांटिटी में थे और अब वो सारे स्टॉक बिकवाए जा रहे हैं। तो अब इसका वर्तमान में इससे कोई लेना देना नहीं है। इस सारे विवाद पर koo कंपनी का कहना है कि किसी कंपनी में किसी कंपनी के स्टॉक होना ये कहीं भी साबित नहीं करता कि ये कंपनी चीनी कंपनी है। एग्जाम्पल के तौर पे फेसबुक ने जियो में अपने स्टॉक लगाए हुए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि जियो भारतीय कंपनी नहीं है और वो एक अमेरिकी कंपनी है। ठीक इसी तरह koo एक पूरी तरीके से भारतीय कंपनी है। इसके साथ एक और विवाद भी जुड़ा हुआ है और वो विवाद है राइट विंग कनेक्शन। जब koo में सरकार ने दिलचस्पी दिखानी शुरू की तो सारे केंद्रीय मंत्रियों ने, सारे केंद्रीय विभागों ने इसमें अपने अकाउंट बनाने शुरू कर दिए और इसके साथ ही इसको राइट विंग ऐप कहा जाने लगा। लेकिन इस पर भी koo का कहना है कि यह ऐप एक ओपन प्लेटफॉर्म है जो सभी के लिए खुली हुई है। इसके अंदर ऐसा कोई फीचर नहीं है कि किसी संगठन विशेष का आदमी ही इसमें आ सकता है या किसी पर्टिकुलर पार्टी विशेष का आदमी ही या किसी विंग विशेष का आदमी ही इसमें आ सकता है। इसमें कोई भी आ सकता है। ये पूर्ण तरीके से सभी के लिए खुली हुई ऐप है जिसमें कोई भी अपना अकाउंट बना सकता है। इसके साथ मैं उम्मीद करती हूँ कि इस टॉपिक के बारे में मैंने सारी चीज़ें आपको बताई होगी। अब हम आगे देखेंगे आज का प्रश्न। आज का हमारा प्रश्न है, कि koo app से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह एक माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट है। कथन दो, इसे मुंबई की बॉम्बीनेट टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड ने बनाया है। उपरोक्त में से सत्य कथन है। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना एक ना ही दो। कमेंट सेक्शन में आप इसके उत्तर अवश्य दें, आप सभी के जवाब का इंतजार रहेगा। पिछले वीडियो में जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब है संयुक्त अरब अमीरात, यानी कि अंतरिक्ष यान होप संयुक्त अरब अमीरात से संबंधित है। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं पर हम विराम देते हैं। And please don't forget to like, share and subscribe to our channel. Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.